आपने कल ये सुना होगा कि जो Rajyasabha है वहाँ पे दिल्ली सेवा बिल को पास कर दिया है और अब वो कानून बन जाएगा जब उसमें राष्ट्रपति जी साइन कर देंगे। तो कुल मिला के बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि अब केजरीवाल किसी काम का नहीं रहा, दिल्ली का जो बॉस है वो वहाँ के एलजी साहब बन जाएंगे। ये बहुत सारी बातें चल रही हैं और बहुत सारे लोग केजरीवाल को बोल रहे हैं अब केजरीवाल भाई इस्तीफ़ा दे देना चाहिए वगैरह, बहुत सारी बातें चल रही हैं सोशल मीडिया में। लेकिन आपने कभी ये सोचा कि क्या केजरीवाल को ये पता नहीं होगा कि Rajyasabha में बहुमत नहीं है? क्या ये बात केजरीवाल को पता नहीं होगी क्या? क्योंकि हम सबको पता था, तो क्या केजरीवाल को पता नहीं होगा क्या? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरे डिटेल में बताने वाला हूँ कि इस बिल के आने से और इस बिल के केजरीवाल के हारने से आम आदमी पार्टी को यानी कि Arvind Kejriwal को क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं और वो फ़ायदे इतने ज़्यादा असरदार हैं, इतने ज़्यादा मतलब इतने अच्छे फ़ायदे हैं आम आदमी पार्टी के लिए कि भाई मतलब आम आदमी पार्टी को तो मिठाई बांटनी चाहिए। आप सबको पता है कि इलेक्शन आने वाला है 2024 में लोकसभा का, ठीक है। विधानसभा में तो बहुत अच्छी स्थिति है आम आदमी पार्टी की, चाहे वो पंजाब में हो चाहे वो दिल्ली में हो, लेकिन जो लोकसभा में स्थिति है वो थोड़ा ख़राब है। तो आम आदमी पार्टी ये चाहती है, केजरीवाल ये चाहते हैं कि भाई जो पार्टी है हमारी आम आदमी पार्टी जो है वो पार्टी हमारे लोकसभा में भी अच्छा परफॉर्म करे, सीटें निकाल के दे। अब बात ये आती है कि भाई ये होगा कैसे, आम आदमी पार्टी चुनाव कैसे जीतेगी लोकसभा का। तो इसको समझने के लिए आपको देखना पड़ेगा 2019 में जो लोकसभा चुनाव हुआ था उसके बारे में। आप दिल्ली में आप देखेंगे तो दिल्ली में 7 सीटें हैं लोकसभा की और 7 की 7 सीटों में अगर आप BJP के कैंडिडेट देखेंगे तो उनको करीब करीब बावन से तिरपन परसेंट वोट के आसपास मिला है हर कैंडिडेट को, ठीक है। और टोटल जो है वोट शेयर उनका पचपन छप्पन परसेंट के आसपास है BJP का। और कांग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिला के अगर आप देखेंगे तो बाईस परसेंट और अठारह परसेंट कितना होता है, चालीस परसेंट के आसपास, यानी कि चालीस परसेंट वोट शेयर है आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का मिला के, और BJP का है तिरपन चौवन परसेंट के आसपास, यानी कुल मिला के पंद्रह परसेंट वोट, पंद्रह परसेंट जो वोट शेयर है उनका फ़र्क है जीतने के लिए। तो कुल मिला के अब एक ही ऑप्शन बचता था आम आदमी पार्टी के पास जीतने का कि भाई वो कांग्रेस के साथ अलायंस बना ले। अगर आम आदमी पार्टी कांग्रेस के साथ अलायंस नहीं बनाती है तो क्या होगा, वोट फिर से बढ़ जाएगा, वोट बढ़ जाएगा तो BJP जीत जाएगी, ईजिली जीत जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। और 2019 का चुनाव तो आपको पता था, बिल्कुल सबको पता था कि Narendra Modi की ही सरकार बनने वाली है, BJP की ही सरकार बनने वाली है। लेकिन इतना मोदीमय माहौल होने के बाद भी दिल्ली की 40% जनता ने आम आदमी पार्टी और कांग्रेस को वोट दिया। तो आप समझो आज के क्या हालात हैं, आज तो उतना मोदीमय माहौल तो नहीं बचा। तो 40% और बावन तिरपन परसेंट यानी कि करीब करीब 40 से 50 10 यानी 10-15 परसेंट का जो फ़र्क है, इस फ़र्क को आराम से पाटा जा सकता है अगर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस एक साथ मिलकर चुनाव लड़ती हैं तो। अब मैं वापस आता हूँ केजरीवाल जी की जो टेक्निक है उस पर। देखो, क्योंकि सबको पता है, केजरीवाल जी को भी पता है कि भाई कांग्रेस के साथ अलायंस में आना पड़ेगा अगर चुनाव जीतना है तो। अब भाई अब केजरीवाल जी कैसे हैं कांग्रेस के साथ में, क्योंकि उनकी तो बुराई कर करके वो लोग सत्ता में आ रखे हैं केजरीवाल लोग, ठीक है। क्योंकि आंदोलन, अन्ना आंदोलन क्या कांग्रेस के खिलाफ ही था, कांग्रेस को बहुत गालियाँ दे रखी हैं केजरीवाल ने, तो अब डायरेक्टली तो साथ नहीं आ सकते, तो इनडायरेक्टली साथ आना पड़ता। तो आपने एक मुहिम सुनी होगी केजरीवाल की, कौन सी मुहिम? मेक इंडिया नंबर वन, सुना था ना आपने, पिछले साल शुरू किया था केजरीवाल ने।
अब आप देख रहे होंगे कि मेक इंडिया नंबर वन के बारे में कोई बात नहीं कर रहा, क्योंकि मेक इंडिया नंबर वन का जो प्रोग्राम शुरू किया था केजरीवाल ने, वो प्रोग्राम इसलिए ही शुरू किया था ताकि बाद में अलायंस बन सके। क्योंकि राहुल गांधी का आपने देखा होगा, राहुल गांधी ने क्या शुरू किया था, ये भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी ना राहुल गांधी ने। तो दोनों का लास्ट में प्लान ये होगा कि भाई देश के नाम पे, मतलब कंट्री को आगे रखते हुए, मतलब सबको अलायंस करके आगे बढ़ने की बात लास्ट में होती। अगर ये बिल जो दिल्ली वाला बिल जो आ रखा है ऑर्डिनेंस, ये नहीं आया होता तो ऐसा ही कुछ होता। लेकिन अब ये बिल आया, सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया, उसके बाद सरकार ये बिल लेके आई, तो आम आदमी पार्टी के पास एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल गई कि भाई वो जनता के सामने जस्टिफाई भी कर ले कि हम विपक्ष के पास क्यों जा रहे हैं, और दूसरा कि भाई विपक्ष के साथ मिल के अपनी लोकसभा की सीटें निकालने का इतना अच्छा मौका केजरीवाल को मिल गया। तो केजरीवाल ने बोला कि बेटा मेक इंडिया नंबर वन को रखो नीचे, अब ये जो ऑर्डिनेंस है इसी के बहाने, यानी कि इसी को अपना हथियार बना के BJP पे वार करना है। अब सीधा सीधा आप खुद ही सोचो ना, अगर कोई पत्रकार आम आदमी पार्टी के किसी मेंबर से पूछता है या फिर केजरीवाल से ही पूछ लेता है चलो कि भाई आप कांग्रेस के साथ क्यों ज्वाइन हुए, आप तो कांग्रेस को पहले गाली देते थे, तो क्या आम आम आदमी पार्टी या फिर केजरीवाल क्या जवाब देंगे? सीधा सीधा जवाब दे देंगे कि भाई ये लोग ऑर्डिनेंस लेके आए थे, तानाशाही करना चाहते थे दिल्ली में, हमारी मजबूरी थी, हम इसलिए ज्वाइन हुए कांग्रेस के साथ या अलायंस में इसलिए ज्वाइन हुए क्योंकि हमारी मजबूरी थी। मज, मजबूरी शब्द का यहाँ पे अच्छा इस्तेमाल केजरीवाल ने कर दिया कि भाई मजबूरी भी दिखा दी कि भाई हम नहीं चाहते हुए भी ज्वाइन होना होना पड़ा क्योंकि भाई हमें दिल्ली को बचाना था। ये जो है ना, ये गेम जो है केजरीवाल खेल चुके हैं और मोस्ट ऑफ द चांस है कि भाई दिल्ली की जो सीटें हैं लोकसभा की वो निकल जाएंगी, क्योंकि मैंने आपको बता दिया दिल्ली का गेम कि 2019 की इतनी मोदीमय माहौल में भी 40% लोगों ने विपक्ष को वोट दे रखा है, समझ लो आप 40% लोगों ने। तो अब तो उतना मोदीमय माहौल बिल्कुल भी नहीं बचा, अब तो मोदीमय तो ख़त्म ही हो गया। तो आप समझ सकते हो कि कितना उलटफेर हो सकता है। तो अब आप मुझे कमेंट में लिख के बताओ कि इस बिल के आने के बाद से दिल्ली में क्या-क्या बदल जाएगा, इस बिल के आने से फ़ायदा हुआ, नुकसान हुआ, आपको क्या लगता है, आपकी क्या राय है, आप क्या समझते हो, सोचते हो? अगर आप दिल्ली के हो तो कमेंट में लिख के बताना, दिल्ली के नहीं भी हो तब भी आप मुझे कमेंट में लिख के बताना। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।